A very warm welcome to all of you. मैं हूं करुणा, आप देख रहे हैं reversing arthritis the scientific way. दर्शकों, Arthritis और ऑस्टियोआर्थराइटिस एक ऐसा दर्द है जो इंसान को बेबस और लाचार कर देता है। वो एक कदम भी चलता है तो उसे लगता है जैसे वो मीलों चलकर आया है, दर्द सहन ही नहीं होता। लेकिन क्या इस दर्द से उसे निजात मिल सकता है? क्या ये रिवर्स हो सकता है? ऐसा संभव हुआ है और ये संभव किया है देश के नंबर वन Lifestyle Doctor और sports medicine specialist doctor Gaurav Sharma ने।
Doctor Gaurav Sharma देश के मशहूर Lifestyle Doctor और Sports Medicine Specialist हैं। Doctor Gaurav Sharma ने 10 वर्षों से भी अधिक वेस्टर्न मेडिसिन में शिक्षा हासिल की। इन्होंने चिकित्सा की कई अन्य पद्धति जैसे Ayurveda और एक्यूपंक्चर का भी गहन अध्ययन किया है। पिछले 13 सालों से doctor Gaurav Sharma vitamins, minerals, antioxidants, जड़ी बूटियों और न्यूट्रास्यूटिकल्स पर लगातार रिसर्च कर रहे हैं और इस परिश्रम का परिणाम है आर्थराइट प्लस।
आज स्टूडियो में हमारे साथ Doctor Gaurav Sharma मौजूद हैं। चलिए उनका स्वागत करते हैं। Doctor Gaurav Sharma, welcome to the show.
Thank you very much Karuna ji.
जैसा कि आप जानते हैं कि Doctor Gaurav Sharma हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। ये आपके सभी सवालों के जवाब देंगे, आपकी सारी क्वेरीज भी सॉल्व करेंगे। स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर तुरंत डायल करें, तुरंत हम आपकी Doctor Gaurav Sharma से बात कराएंगे। डॉक्टर गौरव, एक सवाल मेरे मन में उठा है कि Arthritis ज़्यादा भयंकर या ज़्यादा गंभीर है या फिर Arthritis के प्रति अनभिज्ञता यानी इग्नोरेंस?
वेल, uh, आपने बहुत ही भारी क्वेश्चन पूछा है हमसे। वेल, अगर uh, देखें तो दोनों चीज़ें बहुत डेंजरस हैं और इसका फिलोसॉफिकल आंसर भी दे सकता हूँ, लेकिन एक बड़ा इंटरेस्टिंग आंसर भी दे सकता हूँ कि I think so ignorance और डेंजर्स की रेस लगानी पड़ेगी और देखते हैं कौन जीतता है। लेकिन अगर समझें तो दोनों चीज़ें बड़ी डेंजरस हैं। एक चीज़ है कि आपको Arthritis होती है, आपके उसके लिए कुछ करते हैं, आप कुछ Lifestyle चेंजेस करते हैं, आप न्यूट्रिएंट्स डालते हैं, एक्सरसाइजेस करते हैं एट्सेट्रा। और दूसरी तरफ है आपको पता ही नहीं है उसके बारे में कि क्या हो सकता है, क्या प्रॉब्लम्स, और यही प्रॉब्लम्स मैक्सिमम हमारे जो व्यूअर्स हैं और हमारे देशवासी और, और दुनिया के बहुत से लोग हैं जो इससे इसको झेल रहे हैं आज। तो मेरे हिसाब से दोनों चीज़ें बहुत डेंजरस है, लेकिन अगर आपके पास नॉलेज होगी तो आप ऑस्टियोआर्थराइटिस के जो डेंजर्स आ रहे हैं फ्यूचर से, फ्यूचर में, उनसे भी बच सकते हैं और ऑस्टियोआर्थराइटिस को मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं।
तो डॉक्टर गौरव, आप ये कहना चाह रहे हैं कि अगर Arthritis को लेकर लोग अवेयर होंगे तो ना केवल ये बीमारी कम होगी बल्कि लोग इसके इलाज भी शायद टाइम रहते ढूंढ पाएँ और जल्दी रिकवर कर सकते हैं।
एब्सोल्युटली, आपने बिल्कुल सही समझा कि दोनों चीज़ें इंटर रिलेटेड हैं।
जी
अगर हम एक चीज़ को एड्रेस कर लें, यानी कि हमारे पास नॉलेज आ जाए, उस नॉलेज को अगर हम अप्लाई करें तो जो डेंजर्स आएंगे ऑस्टियोआर्थराइटिस के चलते उन सब से बचा जा सकता है। जी जी बिल्कुल जी।
डॉक्टर साहब, एक दर्शक जुड़ गए हैं हमारे साथ। जी नमस्कार। हेलो
हेलो,
जी नमस्कार, आपका शुभ नाम?
अवतार सिंह जसरोटिया।
अवतार सिंह जसरोटिया जी, स्वागत है आपका हमारे शो में। आपका, आप कहाँ से बोल रहे हैं?
मैं जम्मू यूनिवर्सिटी से बोल रहा हूँ।
जम्मू यूनिवर्सिटी से?
जी जी।
जी बहुत बढ़िया। डॉक्टर गौरव भी यहीं पर मौजूद हैं, आप उनसे सीधे सवाल कीजिए।
हेलो, हाँ जी जसलोटिया जी नमस्कार, कैसे हैं आप?
हेलो, हाँ बहुत अच्छे, आप सुनाइए।
आप आप बताइए, हम तो बड़ा अच्छा लग रहा है आपसे बात करके। जम्मू से कहाँ से बोल रहे हैं आप जम्मू में?
मैं मैं यूनिवर्सिटी में हूँ, प्रोफेसर हूँ, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हूँ।
तो क्या पढ़ाते हैं आप वहाँ पे?
मैं जियोलॉजी डिपार्टमेंट हूँ, जियोलॉजी जी U L O जी में।
जियोलॉजी के अंदर है तो पत्थरों से, ज़मीन से आपका लेना देना है काफ़ी।
हाँ हाँ, तो एक मैंने नया डिपार्टमेंट खोला है रिमोट सेंसिंग जीआईएस का,
जी तो आपकी आ, आपकी तो हेड साहब, आपकी उम्र कितनी है?
उसमें भी हेड हूँ मैं। मेरी उम्र है जी फोर्टी एट प्लस।
48 प्लस। और आपको भी क्या ऑस्टियोआर्थराइटिस की परेशानी है या कुछ और चीज़ से?
मुझे मुझे कुछ दिनों से दर्द लग रही थी, कुछ घुटने में लग रही, कभी बाजू के नी घुटने में बा, बाजू की में लग रही थोड़ी दर्दें कुछ फील होती थी मुझे।
जी जी।
सुबह मैं सैर करने उठता जाता हूँ तो मुझे दर्दें फील होती हैं, दिन में भी होती हैं।
जी।
तो अभी मैंने उसको भी दिखाया, इन बिटवीन आपकी दवाई भी खा रहा था और मैंने आर्थोपेडिक डॉक्टर को भी दिखाया था।
जी जी।
तो उन्होंने यही कहा था कि यूरिया अपना टेस्ट कराओ, तो यूरिया मैंने टेस्ट कराया तो वो तो थोड़ा सा बड़ा हुआ है, थोड़ा मतलब 6.3 है।
बड़ा हुआ था। यूर, यूरिक एसिड आपने चेक कर, यूरिया नहीं यूरिक एसिड चेक करवाया होगा आपने।
Uric acid, sorry sorry uric acid, हाँ you, uric acid में टेस्ट कराया तो यूरिक एसिड जो था वो पिछले 2-3 साल से 5.5 चल रहा था, तो अब जो है वो 6.3 हो गया।
जी जी जी। अच्छा जी, अच्छा जी जी जी
हाँ, लेकिन फिर भी विद इन लिमिट है, वो ऐसी कोई बात नहीं है।
जी जी।
हाँ हाँ, तो अब दर्द वो भी खा रहा हूँ, मैंने 3 पैकेट आपके खा दिए थे, 3 बॉटल, तो कोई फर्क भी है।
जी
इतनी ज्यादा कहो कि पेन वो नहीं है, लेकिन पेन तो रहती है।
जी। सिंह साहब एक चीज़ समझिए कि यूरिक एसिड की प्रॉब्लम एक अलग प्रॉब्लम होती है कि जो आपके Joints के अंदर जाके इकट्ठा होता है। क्या आप पेट पे फैट तो नहीं इकट्ठा कर रहे? मतलब कि पेट पे, कमर पे आपका फैट तो नहीं चढ़ रहा?
हाँ, अभी पहले तो थे फैट, अभी थोड़े कम, अभी कम हो गए हैं, पहले ज्यादा थे।
अब थोड़े कम हो गए हैं। तो देखिए सिंह साहब एक चीज़ समझिए, आपकी जो कंडीशन यूरिक एसिड की वो इंसुलिन रेजिस्टेंस के साथ आती है और ये फ्यूचर की तैयारी हो रही है आपकी डायबिटीज़ की तरफ बढ़ने की। तो मैं आपको ये समझाना चाहूँगा, और ये जो प्रोडक्ट है ये उस चीज़ के लिए नहीं बना है जिसको हम अगेन हम इग्नोरेंस की बात कर रहे थे।
तो ये जो ऑस्टियोआर्थराइटिस का है, ये इसके लिए आपको सबसे पहले अपना वज़न कम करना चाहिए, खाने पीने पे ध्यान रखना चाहिए और ऑटोमेटिकली आपके यूरिक एसिड की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी। लेकिन अगर आपने एक्सरे करवाया और ऑर्थोपेडिक सर्जन कहते हैं कि आपकी ऑस्टियोआर्थराइटिक चेंजेस हैं, तभी आप इस प्रोडक्ट को कंटिन्यू करें, अदरवाइज इसका रोल नहीं है आपकी ट्रीटमेंट के अंदर। तो आप अपना वज़न कम करें, एक्सरसाइज की तरफ ध्यान दें, खान पीन के ऊपर ध्यान दें और सबसे ज़्यादा अपने पेट पे से और लिवर में से फैट हटाने की तैयारी करें।
जी जी जी
अपना ख्याल रखें। I hope आप आप समझ गए होंगे कैसे आगे बढ़ना है।
जी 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 thank you, thank you very much,
Thank thank you very much, thank you.
Avtar Singh ji, बहुत बहुत धन्यवाद आपने कॉल किया और उम्मीद है आप जो थोड़ा बहुत आपको कुछ चीज़ें समझ नहीं आ रही थी डॉक्टर गौरव ने आपको बता दिया है।
thank you very much.
Exactly यही चीज़ हम डिस्कस कर रहे थे कि इग्नोरेंस या इनफैक्ट इग्नोरेंस, वो सोच रहे थे शायद ये अर्थराइट प्लस लेने से उनकी ये यूरिक एसिड की प्रॉब्लम ठीक हो जाए।
या इग्नोरेंस, क्या क्या शब्द कहा था आपने हिंदी में? बहुत ही अनभिज्ञता यानी कि अज्ञानता के आसपास हम पहुंचेंगे
अनभिज्ञता जी, और ये खुद एक प्रोफेसर भी हैं तो सोचिए क्या हाल है।
जी। बट वो पत्थरों के प्रोफेसर हैं, वो क्या नहीं समझ पाए। और यूरिक एसिड और यूरिया बहुत अलग अलग चीज़ें होती है।
जी,
यूरिया का अगर व्यूअर्स जानना चाहते हैं, यूरिया के लेवल्स बढ़ते हैं जब हमारा किडनी फेलियर होता है, जब हमारी किडनीज के अंदर प्रॉब्लम आती है और हमारी बॉडी उसको फिल्टर आउट नहीं कर पाती, हमारे शरीर में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है।
वो भी एसिड से रिलेटेड होता है।
वेल, एसिड से रिलेटेड नहीं होता, किडनी फंक्शन से रिलेटेड होता है और वो आगे या तो आपका डायबिटीज़ के चलते हुए डायबिटिक नेफ्रोपैथी से चलता है, या आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हो तब आपको नेफ्रोपैथी होती है, उसके अंदर आपके यूरिया लेवल्स बढ़ते हैं और जब ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो डायलिसिस के ऊपर जाना पड़ता है और रोज़ या हफ्ते में दो बार या तीन बार कराना पड़ता है और रोज़ खर्चा होता है। मैं ईश्वर को कहता हूँ कि किसी को भी किडनी फेलियर में ना भेजे, बहुत ही डरावनी कंडीशन है।
जी डॉक्टर साहब, हमने ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस पर डिस्कशन की थी। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस, क्या ये मुमकिन है कि एक इंसान को ये दोनों चीज़ें हों? और अगर ऑस्टियोपोरोसिस है, आपने कहा बोन की डेंसिटी कम हो जाती है, तो क्या उससे जॉइंट प्रॉब्लम भी हो सकती है which can lead to arthritis?
Well well, आप बड़े इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, लेकिन हाँ हो सकता है और काफ़ी सारे लोगों को होता है। और ख़ासकर आप अगर थायराइड के पेशेंट हैं और कुछ सालों से या दशकों से आप अपनी दवा खा रहे हैं तो डेफिनेटली ऑस्टियोपोरोसिस तो होगा और साथ साथ डीजनरेटिव चेंजेस जो एज के साथ आते हैं वो भी साथ साथ आएंगे। और बहुत से पेशेंट्स आते हैं हमारे पास जिनको ऑस्टियोपोरोसिस और ऑस्टियोआर्थराइटिस होता है और ज़्यादातर एज बढ़ने के साथ ये प्रॉब्लम आती है। बट इनका रिलेशनशिप बहुत हल्का है, इतना ज़्यादा नहीं है, लेकिन जो रिस्क फैक्टर्स हैं वो डेफिनेटली बहुत सीरियस हो सकते हैं। जी जी बिल्कुल।
जी जी डॉक्टर साहब, एक और दर्शक जुड़ गए हमारे साथ। नमस्कार, हेलो जी, आपका शुभ नाम?
हेलो। हाँ जी एम मागरे।
मागरे साहब, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं कश्मीर से बोल रहा हूँ।
कश्मीर से, बहुत खूब। मागरे साहब, Doctor Gaurav Sharma भी हमारे साथ अभी स्टूडियो में मौजूद हैं, आप सवाल पूछिए उनसे अपना।
हेलो
मैं डॉक्टर साहब को नमस्कार बोलना चाहता हूँ।
मागड़े जी नमस्कार, कैसे हैं आप?
बस जी मेहरबानी आपकी, ठीक ठाक है।
हाँ, हमारी मेहरबानी नहीं, हमारा नमस्कार स्वीकार करें आप। बताइए आप कहाँ से बोल रहे हैं कश्मीर में?
कश्मीर में मैं श्रीनगर से बोल रहा हूँ।
श्रीनगर से बोल रहे हैं। और श्रीनगर में कौन से इलाके में रहते हैं आप?
मेरा उस उधर वो बरजवा, जहाँ बोन एंड जॉइंट हॉस्पिटल है।
बोन एंड जॉइंट हॉस्पिटल, मतलब कि आप ऑर्थोपेडिक के डॉक्टर्स के पास रहते हैं वहाँ पे। जी मागड़े जी बताइए, आपकी उम्र कितनी है सबसे पहले मुझे बताइए?
हाँ, उम्र है 51।
51, तो 51 यंग मैन हैं आप। तो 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 जी बताइए कैसे याद किया आपने हमें?
हाँ, 51। हाँ, मैंने पहले आपका एक प्रोग्राम देखा था, तो फिर मैंने सोचा कि मैं आपसे ये दवाई लूं,
जी। जी।
क्योंकि यहाँ ज्यादातर ये बोन एंड जॉइंट जॉइंट का इधर कश्मीर में ज्यादा ये दर्द रहता है, Arthritis और ये कमर वमर ये जोड़ों का दर्द ज्यादा रहता है इधर।
जी जी। जी जी जी।
हाँ, इसलिए फिर आपका प्रोग्राम एक दिन मैंने देखा Cae World, Cae World पे देखा प्रोग्राम।
जी। जी।
तो सर फिर मैंने आपसे फिर राब्ता किया दिल्ली, तो दिल्ली से मैंने दवाई मंगाई पहले पंद्रह दिन के लिए।
जी। जी।
हाँ, मुझे अच्छा रिलीफ मिला उससे।
मगर जी मुझे ये बताएंगे आपको परेशानी क्या थी?
परेशानी में Arthritis, जो जोड़ों का दर्द होता है।
ऑस्टियोआर्थराइटिस थी आपको?
हाँ,
कौन से जोड़ों में दर्द है आपके?
हर हर जगह पे, जहाँ जहाँ जोड़ है, ये हाथ पैर, ये घुटने, ये हर जगह पे
अच्छा, सब जगह दर्द था। तो आपने आ, अपने कुछ टेस्टिंग करवाई थी? Rheumatoid Arthritis तो नहीं निकला था?
हाँ, मैंने टेस्टिंग करवाई, वो निकल उसको ये रूमेटाइड, रूमेटाइड क्या? हाँ हाँ, रूमेटाइड, रूमेटाइड
जी, वो निकला आपका?
हाँ हाँ, वो निकला था, मैंने टेस्ट किया खून में, उसमें निकला था वो।
वो निकला, उसी की वजह से आपको ज़्यादा Joints के अंदर प्रॉब्लम आ रही है, उसी की वजह से काफ़ी परेशान होंगे। तो बताइए कितना रिलीफ मिला?
हाँ, चार साल से, मगर जब से आपका दवाई मैंने खाया, शुक्र अल्लाह का कि मैं ठीक हूँ इस वक्त।
जी, वेरी गुड, बहुत अच्छी बात। कितने पर
हाँ, सिर्फ मुझे ठंड, जब ठंड होती है ना, तो थोड़ा सा पेन होता है, ठंड, यहाँ ठंड ज्यादा होती है।
जी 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 मागड़े जी, आपको मैं ये बताना चाहूँगा कि जो Rheumatoid Arthritis है ठंड के साथ परेशान करती है, इसके फेजेस आते हैं, अप और डाउन जाते हैं।
हाँ, परेशान करता है।
लेकिन ये जो आर्थराइट प्लस जो प्रोडक्ट है, जो फूड सप्लीमेंट है, ये हमने Rheumatoid Arthritis के लिए नहीं बनाया, लेकिन अगर इससे आपको फ़ायदा हुआ है तो ईश्वर को थैंक यू करें और इसको एंजॉय करें, क्योंकि ये बहुत परेशान कर देने वाला दर्द होता है। और इसके साथ
हाँ, बहुत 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 परेशान, बहुत परेशान।
इसके साथ इसके साथ लड़ते रहें।
शुक्र अल्लाह का और आपकी मेहरबानी से ठीक हूँ मैं इस वक्त।
जी जी मैं
सिर्फ ठंड की वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है।
जी मेहरबानी आप हमेशा ईश्वर को करें, मैं तो सिर्फ कर्म करता हूँ। और साथ साथ सूजीज का स्प्रे ज़रूर यूज़ करें, जब भी ठंड हो जाती है उसको फटाफट इस्तेमाल करें, आपको पेन में रिलीफ मिल जाएगा। और इसको लगातार लंबे समय तक मेंटेनेंस डोजेज में लें तो मैं उम्मीद करूंगा कि आपकी कंडीशन और ज़्यादा इम्प्रूव हो।
अपना ख्याल रखें। Thank you, thank
हाँ ओके सर, नमस्कार।
you, नमस्कार जी, thank you.
धन्यवाद मांगड़े जी। और दर्शकों, अगर आपने एपिसोड बीच में से देखा है या फिर मिस हो गया है तो बिल्कुल भी ना घबराएं, आप इसका रिपीट टेलीकास्ट देख सकते हैं। और अगर आपको पुराने एपिसोड्स देखने हैं, कुछ जानना है, कुछ मदद चाहिए तो ऑनलाइन जाएं, Gaurav Sharma टाइप करें, सारे एपिसोड्स आपके सामने होंगे, आप जो मन चाहे देख सकते हैं। डॉक्टर साहब, अ, अक्सर सुनने को मिलता है कि, अ, सर्दी के या जब ठंड होती है तो लोगों के जोड़ों में ज़्यादा दर्द होता है, इसके पीछे क्या कारण है?
वेल देखिए, बड़ा सिंपल है। जब हम ल्यूब्रिकेशन की बात करते हैं तो डेफिनेटली जब Arthritis होता है तो वो कम हो जाती है, जिसको हम सिनोवियल फ्लूइड की बात करते हैं। और साथ साथ जब आपका टेम्परेचर अच्छा होता है तो उसका फ्लो भी अच्छा रहता है। फॉर एग्जांपल आपने देखा है कि घी जो है बेसिकली जब ठंड होती है तो अकड़ जाता है, अब जब गर्मी होती है तो पिघल जाता है।
जी, जम जाता है।
उसी तरीके से हमारे Joints के अंदर भी, हमारे सेल्स के अंदर भी ऐसे ही सैचुरेटेड फैट्स होते हैं, और जब वो गर्म होते हैं तो बढ़िया फर्स्ट क्लास काम करते हैं, और जब ठंडे होते हैं और ख़ासकर इस तरह के ऑटोइम्यून प्रोसेस का अटैक होता है, डेफिनेटली परेशानी ज़्यादा आती है। इसलिए बहुत से पेशेंट्स आपको ये बताएंगे Rheumatoid Arthritis वाले कि जैसे दिन बढ़ता है धीरे धीरे, रात को अगर एसी में सो गए या फॉर एग्जांपल ठंडे में थोड़े सो गए, क्योंकि सुबह ज़्यादा ठंड होती है नॉर्मली, उनकी कंडीशन काफ़ी ख़राब होती है। और लेकिन जैसे वो बाहर निकलते हैं उनको बहुत अच्छा लगता है। और साथ साथ वो ये भी बताते हैं कि अगर सुबह उठ के हम हॉट फॉर्मेंटेशन कर लें या कुछ गर्मी गर्माहट ले लें या हॉट बाथ टब ले लें या सिर्फ इवन इवन एक गर्म इलाके में बैठ जाएँ, उनको इमीडिएटली आराम मिलना शुरू हो जाता है।
जी डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच। वक्त हो चला है आपके टिप का।
जी thank you very much Karuna ji. आज का एक बड़ा इंटरेस्टिंग चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अ, हमारे लगातार व्यूअर्स जो हैं, जो डायबिटीज़ भी देखते हैं और जो ऑस्टियोआर्थराइटिस के प्रोग्राम्स भी देखते हैं, तो मैंने हमेशा ये कहा है कि आर्टिफिशियल स्वीटनर्स से दूर रहें, और ख़ासकर हमने एस्पर्टेम का नाम ज़रूर लिया है। मैं उनके ब्रांड्स नहीं कहना चाहूँगा, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप हमेशा लेबल को पढ़ें और उस आर्टिफिशियल स्वीटनर का नाम हमेशा लेबल पर लिखा होता है। उनमें से एक बड़ा ख़तरनाक आर्टिफिशियल स्वीटनर है जिसका नाम हम एस्पर्टेम कहते हैं, और एस्पर्टेम के साथ बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्सीज जुड़ी हुई हैं। 1981 में जब ये अप्रूव हुआ प्राइमरीली, और कहा जा रहा था कि हमारे रोनाल्ड रीगन नाम के जो प्रेसिडेंट आए थे उनके कुछ एडवाइज़र्स ने इसको पुश करा था, और 1973-74 से इसकी लड़ाई चल रही थी। और बाई चांस 1965 में जब एक साइंटिस्ट एक अल्सर, पेट के अल्सर की दवाई बना रहे थे, तो उनके हाथ पे लगा हुआ था, उन्होंने उसको चाटा तो मीठा निकला, वहीं से इसकी कहानी शुरू हुई। इसके तीन पार्ट्स होते हैं, जिसमें से एक फिनाइल एनालिन होता है, उसके साथ एस्पार्टिक एसिड होता है और साथ-साथ मेथनॉल होता है। मेथनॉल के बारे में शायद आपने सुना हो कि जो हमारा पहले अल्कोहल आता था जिसको इथेनॉल बोलते थे, उसको नीले रंग का हो जाता था, अगर उसको पिएं तो टॉक्सिक होता है, तो 10% उसका होता है। लेकिन प्रॉब्लम सबसे बड़ी इसके अंदर ये होती है कि वो जब 86 डिग्री फ़ारेनहाइट को अगर हम कहें कि अप्रॉक्सीमेटली 30 डिग्री के आसपास जब वो पहुंचता है तो वो फॉर्मेल्डिहाइड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है। और फॉर्मेल्डिहाइड के बारे में शायद आपने सुना हो कि लैब्स के अंदर जो ऑर्गन्स को प्रिजर्व किया जाता है वो फॉर्मेल्डिहाइड के अंदर ही प्रिजर्व किया जाता है, और ये काफ़ी डेंजरस होता है हमारे शरीर के लिए, और ये खासकर हमारे ब्रेन के लिए बहुत ही डेंजरस होता है। जब इसकी रिसर्च हो रही थी, जब इसकी टेस्टिंग चल रही थी, तो बहुत सारे बंदरों की डेथ हुई ब्रेन डैमेज से। इसके ऊपर जब रिसर्च हो रही थी तो बहुत सारे जानवर मरे थे, उनके पेट में छेद हुए, उनके ऑर्गन्स के अंदर छेद हुए, और वो छेद जो होते थे वो बड़े मुश्किल होते थे। लेकिन कुछ लोगों के लालच और ग्रीड की वजह से ये प्रोडक्ट्स मार्केट में निकले, और इसकी कम से कम नहीं तो दस हज़ार कंप्लेंट्स एफडीए के पास यूएस के अंदर गई हैं, जबकि एक परसेंट से भी कम लोग, सिर्फ एक परसेंट से भी कम लोग कभी कंप्लेंट करते हैं। और कंप्लेंट्स ऐसी थी कि लोगों को चक्कर आते थे, आंखों के सामने धुंधलापन होता था, सर का दर्द होना, और सर का दर्द एक एस्पर्टेम की वजह से भी सोचा जा सकता है। और ये माना गया है कि ये न्यूरोटॉक्सिन है, ये हमारे ब्रेन के लिए, हमारे जो ब्रेन की जो फंक्शनिंग है उसको बिगाड़ता है। और कुछ डॉक्टर्स तो ये भी हाइपोथेसाइज कर रहे हैं, यानी कि सोच रहे हैं, बता रहे हैं कि खासकर इसे लोगों को दिया जा रहा है कि उनका दिमाग कम बने, वो सरकारों को क्वेश्चंस ना कर सकें, उनको आ, हमेशा थॉट प्रोसेस है वीक रहे, यानी कि डम लोग हों। बट ये उनका सोचना है, मैं इससे काफ़ी सहमत हूँ, लेकिन ये मेरी मेरी सोच नहीं है। और साथ साथ ये ऑटिज़्म जैसी बीमारी का भी इसके साथ कनेक्शन बताया जा रहा है, और ब्रेन की डेवलपमेंट में बहुत ज़्यादा इसका रोल देखा जा रहा है, और ख़ासकर बच्चों की जनरेशन जिन्होंने इसको लिया है उन उनमें बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। इसलिए मेरा काम है आपको सचेत करना कि चौकन्ने रहें, एस्पर्टेम जैसी चीज़ कोई लिखी हो तो उसको बिल्कुल भी ना लें। और साथ साथ आप शायद आपको पता ना हो, आपकी कोलाज के अंदर जो डाइट वाली जो कोलाज आती हैं उसके अंदर भी एस्पर्टेम होता है। तो प्लीज़ प्लीज़ मेरी रिक्वेस्ट है कि एक बार भी ऐसे आर्टिफिशियल स्वीटनर्स ना लें। और अगर आप दूसरा ऑप्शन चाहते हैं तो मार्केट के अंदर ढूंढें, स्टेविया अवेलेबल है, उसको कम से कम लें, या शुगर अल्कोहल्स के अंदर एरिथ्रोटॉल या जाइलिटॉल जैसे चीज़ें हैं। और अगर आपको कुछ भी ना मिले, हम आपको ऑप्शन दे सकते हैं, तो आप स्वीट जॉय को ज़रूर यूज़ करें। लेकिन ये मैं आपके आपके चिंतन के लिए छोड़ रहा हूँ, आपके डिसीजन के लिए छोड़ रहा हूँ। तब तक अपना ख्याल रखें। Thank you,
Thank you so much doctor.
thank you very much Karuna ji.
दर्शकों, अगर आपके पास कोई सवाल है या कोई जानकारी आप हमसे जानना चाहते हैं, कोई भी क्वेरी है, तो आप हमसे संपर्क करें इस पते पर।
सौ बटा अट्ठाईस सूरजमल मार्केट, रजापुर, सेक्टर नौ, रोहिणी, दिल्ली एक एक शून्य शून्य आठ पाँच। हमारे फोन नंबर्स हैं zero one one four one seven seven four one seven seven, plus nine one nine seven one one seven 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 two five four, plus nine one nine seven one one seven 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 two five nine. हमारा ईमेल एड्रेस है info at D R G wellness dot in, D R G wellness at Gmail dot com. हमारी वेबसाइट है W W W dot D R G wellness dot.
In.
Reversing arthritis the scientific way में आज बस इतना ही। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, क्योंकि हमें आपकी फिक्र है।